नमस्कार, Vindhya Times में आपका स्वागत है। रीवा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल लगातार कुछ न कुछ नवाचार यहाँ होते रहे। तमाम वो तकनीकी के माध्यम से लोगों को रिलीफ देने के प्रयास अनवरत यहाँ चलते रहे। सबसे ज़्यादा प्रयास कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट में लगातार चलते रहे। कॉम्प्लेक्स एंजियोप्लास्टी ये एक प्रोसीजर यहाँ किया गया और सबसे बड़ी बात कि ECHS जो भूतपूर्व सैनिकों के लिए इम्पैनल्ड रीवा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल हुआ है, उसमें ये पहली कॉम्प्लेक्स एंजियोप्लास्टी यहाँ पर की गई है। और बड़े शहरों में तो इस तरह की एंजियोप्लास्टी हुई है, लेकिन रीवा के लिए ये बड़ी बात है, यहाँ पर डॉक्टर्स ने ये कर दिखाया है। रीवा सुपर हॉस-, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के डॉक्टर एस के त्रिपाठी हमारे साथ है। सर, ये कॉम्प्लेक्स एंजियोप्लास्टी और सबसे बड़ी बात कि ECHS के पेशेंट जो भूतपूर्व सैनिक हैं इम्पैनल्ड होने के बाद, ये बड़ी जटिल है और क्या-क्या इसमें चीज़ें हैं, किस तरह से हुआ, कैसे पॉसिबल हो पाया?
जी, पहले तो जटिल एंजियोप्लास्टी समझने के पहले एक सिंपल एंजियोप्लास्टी प्रोसीजर क्या होता है वो समझ लेना ज़रूरी है। एंजियोप्लास्टी में बेसिकली हम लोग क्या करते हैं कि हार्ट की जो तीन मेजर वेसल हैं उनके ब्लॉकेज को खोलते हैं। तो प्रोसीजर ऐसा होता है कि सिंपल ब्लॉकेज में बैलून के माध्यम से उसको ओपन करते हैं और फिर स्टेंट डाल देते हैं। पेशेंट खुशी खुशी घर चला जाता है विदाउट एनी सिम्टम्स। कभी कभी क्या होता है कि हार्ट की जो नसें जहाँ ब्लॉकेज होता है वहाँ पे कैल्शियम का जमाव हो जाता है। कैल्शियम का जमाव अगर कहीं पे भी हो जाता है तो वो जगह वो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाती है। तो इस हार्डनेस की वजह से सिंपल एंजियोप्लास्टी कर पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि बैलून वहाँ पे इन्फ्लेट ही नहीं होता है। अगर बैलून जब तक खोलेगा नहीं ब्लॉकेज को तो स्टेंट तो डालने का कोई मतलब ही नहीं होता है। तो ऐसे केस में स्पेशल इक्विपमेंट की नीड होती है, जिसको अपन रोटाब्लेटर बोलते हैं या फिर कटिंग बैलून बोलते हैं। तो अभी तक तो हमारे पास ये मशीनें थी नहीं। छः से आठ महीने हो गए होंगे मैंने एक रोटाब्लेटर एंजियोप्लास्टी की थी, तब मैंने मशीन अरेंज की थी बाहर से, तब किया था। अभी हमारे पास ये मशीन अवेलेबल है। हमारे पास एक पेशेंट आए थे, भूतपूर्व सैनिक हैं, उन्होंने उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में भी पार्टिसिपेट किया था। तो हमारे पास आए सीवियर चेस्ट पेन के साथ, उनका एंजियोग्राफी किया। एंजियोग्राफी में ब्लॉकेज 99% था, कैल्सिफाइड वेसल्स थी, मतलब कैल्शियम बहुत ज़्यादा था। सामान्य एंजियोप्लास्टी कर पाना मुश्किल था, खतरा भी ज़्यादा था प्रोसीजर में। तो पूरी टीम को तैयार किया और एंजियोप्लास्टी के लिए हमने रोटाब्लेटर मशीन का यूज़ किया। रोटाब्लेटर मशीन बेसिकली क्या होती है कि एक मशीन, उसमें एक बैलून वायर के पे जैसे अपन बैलून ले के जाते हैं ब्लॉकेज के पास, वैसे ही रोटा बर होता है, जो कि one lakh eighty thousand ninety thousand rotation per minute की स्पीड से वो रोटेट करते हुए आर्टरी में जाता है। उसमें डायमंड चिप्स रहती हैं, माइक्रो चिप्स, उससे वो लीजन को ओपन करता है। जो लीजन नॉर्मली ओपन नहीं हो रहा है बैलून से, उस उस लीजन या ब्लॉकेज को वो क्लीन कर देता है।
उसके बाद भी ब्लॉकेज अगर नहीं खुलता है तो हम लोग कटिंग बैलून का यूज़ करते हैं जिसमें ब्लेड्स लगी होती हैं, ऐसी बैलून जिसमें तीन तीन ब्लेड लगी होती हैं डिफरेंट डिफरेंट एंगल में, तो उसके माध्यम से ओपन करते हैं। तो इनमें कटिंग बैलून का भी यूज़ करना पड़ा क्योंकि आर्टरी थी ही इतनी ज़्यादा ब्लॉक और कैल्शियम की मात्रा इतनी ज़्यादा थी। लेकिन रोटाब्लेटर मशीन का यूज़ करने से, कटिंग बैलून का यूज़ करने से आर्टरी का जो ब्लॉकेज है वो ओपन हुआ और हम लोग स्टेंट डालने में सफल हो पाए। अब इसमें विशेष बात यह है कि ई सी एच एस इम्पैनल्ड, अगर आर्मी हॉस्पिटल सबको छोड़ दिया जाए तो ई सी एच एस इम्पैनल्ड सूत्रों के मुताबिक, ये जान मेरी जानकारी के मुताबिक देश का ये पहला हॉस्पिटल है जो ई सी एच एस इम्पैनल्ड है, जो आर्मी हॉस्पिटल नहीं है। और उसमें भी इतनी जटिल एंजियोप्लास्टी कटिंग बैलून और रोटाब्लेटर के माध्यम से करने वाले देश का पहला इंस्टीट्यूट है एक तरह से। प्रदेश तो ऑब्वियसली एक कॉमन सेंस की बात है, देश का पहला है तो प्रदेश का ये पहला ही प्रोसीजर है जो रोटाब्लेटर और कटिंग बैलून के माध्यम से कर पाए, चाहे वो ई सी एच एस आप समझ लें या ओवरऑल समझ लें, ऐसे प्रोसीजर अभी अपने प्रदेश में हो ही नहीं पाए हैं क्योंकि ऐसी मशीनें ही बाकी सुपर स्पेशलिटी में है नहीं। जबलपुर में मशीनें हैं और रोटाब्लेटर, लेकिन अभी तक ऐसा प्रोसीजर का इनिशिएटिव वहाँ पे लिया नहीं गया। तो अपने प्रदेश स्तर पे भी एक आ, बड़ा प्रोसीजर है जो अपने रीवा में हो पाए, वो ये एक बड़ी बात है।
अच्छा, इसमें रिस्क क्या है? जैसे चूँकि आपने बताया कि नॉर्मल एंजियोप्लास्टी से ये बहुत ज़्यादा क्रिटिकल रहता है, कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, एक रिस्क भी बना रहता है। अब पेशेंट जब ये आप प्रोसीजर कर चुके हैं तो किस तरह का रिस्क बना रहेगा आगे, या फिर कोई दिक्कत, या फिर किस तरह से प्रिकॉशन लेना होगा उनको?
बेसिकली प्रोसीजर करने की जटिलता होती है, क्योंकि प्रोसीजर में जो ब्लॉकेज है वो कितना खुलेगा नहीं खुलेगा, रोटाब्लेटर के बाद भी ओपन होगा कि नहीं। तो अपने पास सारे इक्विपमेंट थे, रोटाब्लेटर भी था, साथ में कटिंग बैलून भी था। तो प्रोसीजर जटिल तो है, लेकिन प्रोसीजर के बाद जो रिजल्ट आता है वो बहुत ही सेटिस्फाइंग होता है। आर्टरी पूरी ओपन हो जाती है, जितना नॉर्मली नहीं ओपन होती उससे काफ़ी ज़्यादा डायलेशन इससे मिलता है, स्टेंट प्रॉपरली ओपन हो पाता है। तो फ्यूचर में ऐसे स्टेंट बंद होने का खतरा बहुत कम रहता है क्योंकि आर्टरी पूरी ओपन हो गई कम्प्लीटली, थोड़ा सा भी ब्लॉकेज इसमें बचा नहीं है। तो प्रोसीजर जटिल तो है, लेकिन प्रोसीजर के बाद जो रिजल्ट है वो सेटिस्फाइंग होता है और बाद में जो है वो पेशेंट में जो फ्यूचर की कॉम्प्लेक्सिटीज़ आती हैं वो इसमें जनरली नहीं हो पाती।
सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में जब इम्पैनल्ड हुआ ईसीएचएस और भूतपूर्व सैनिक, पहले एक बड़ी समस्या थी कि यहाँ से जबलपुर के हॉस्पिटल या नागपुर के हॉस्पिटल या फिर बनारस के हॉस्पिटल्स में शिफ्टिंग की जाती थी। इनिशियली कुछ हो गया या फिर हार्ट अटैक के केसेस आए तो यहाँ पर ईसीएचएस कार्ड धारकों को वो सुविधाएँ नहीं मिल पाती थी, अब मिल पा रही। बाहर प्रोसीजर अगर कोई कराए, इतना कॉम्प्लेक्स है, तो इसकी कॉस्टिंग अराउंड क्या होगी? यहाँ तो आयुष्मान या फिर उनके ईसीएचएस कार्ड में हो गया।
फ्री में, फ्री में। यहाँ पे जो प्रोसीजर किए जाते हैं वो ना के बराबर चार्जेस लगते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो रोटाब्लेशन प्रोसीजर जो है, अगर सिर्फ रोटाब्लेशन का यूज़ करते हैं तो ढाई से तीन लाख का खर्चा एक्स्ट्रा लगता है।
एंजियोप्लास्टी का खर्चा ही डेढ़ से दो लाख लगता है। अगर हम साथ में कटिंग बैलून को भी यूज़ करते हैं तो टोटल खर्चा अराउंड फाइव टू सिक्स लाख जाता है इस प्रोसीजर का, जो कि यहाँ पे फ्री में हो पाया है। तो ये एक बड़ी बात है क्योंकि इतना ज़्यादा खर्चे से पेशेंट बच पाता है। तो ई सी एच एस एम्पैनल्ड अगर पेशेंट है, उनको इस प्रोसीजर की नीड है तो वो ईजिली यहाँ पे किया जा सकता है। आयुष्मान वाले पेशेंट्स भी अब यहाँ पे प्रोसीजर ये हो पाएंगे। पहले तो मुश्किल था क्योंकि ये प्रोसीजर जो है एनलिस्टेड था ही नहीं आयुष्मान में, लेकिन अब एनलिस्टिंग हो गई है तो अब ये प्रोसीजर भी हम लोग फ्री में आयुष्मान पेशेंट में कर पाएंगे।
बहुत बड़ी बात है। दरअसल भूतपूर्व सैनिक और विशेष रूप से जिनका भी प्रोसीजर हुआ है उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में रहे हैं भारत की ओर से, और अब जब एक समय आता है जिस समय बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं रिटायर्ड आर्मी के जवान जो वहाँ आर्मी में सेवाएं दे चुके हैं उन्हें मिल पाए, उसके लिए ई सी एच एस एक पूरी व्यवस्था देता है। और जो प्रोसीजर बाहर करीबन चार से पाँच लाख रुपए कॉस्टिंग कॉस्टिंग में हो रहे हैं, अगर वो यहाँ बहुत कम लागत में या फिर ये कहा जाए कि बहुत नॉमिनल जो एक रजिस्ट्रेशन फीस या तमाम प्रक्रियाएं हैं उसी में अगर हो जाए तो कितनी राहत मिलेगी। और लगातार सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल के डॉक्टर्स इस तरह के प्रयास कर रहे हैं कि लोगों को राहत मिल पाए। लेकिन इस बीच सवाल ये भी है कि जो डॉक्टर्स इतनी मेहनत कर रहे हैं उनको लेकर भी सरकार को लगातार चिंता करने की ज़रूरत है। हमेशा एक डिमांड उठती है अलग-अलग सेगमेंट से, और उसके लिए भी बड़े प्रयास होने ज़रूरी है ताकि अस्पताल बहुत बेहतर तरीके से चल सके, तमाम वो जटिल जो प्रोसीजर्स हैं वो हो पाएँ, किसी भी तरह से अव्यवस्था नहीं हो पाए, और सबसे बड़ी बात ये सुविधाएं विंध्य को, रीवा को लगातार मिलती रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।